हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूं। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा vitazyme syrup के बारे में। vitazyme syrup को कैसे यूज़ करना होता है, किन किन प्रॉब्लम्स में इसे यूज़ करना होता है, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, क्या इसके बेनिफिट्स हैं और ये दवा किन्हें भूल कर भी नहीं लेना चाहिए। ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक और चैनल को कर लो सब्सक्राइब। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। vitazyme syrup डॉक्टर द्वारा सबसे ज़्यादा लिखे जाने वाले दवाओं में से एक है। यह दवा जिन लोगों की पाचन शक्ति बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है उस पाचन शक्ति को मजबूत करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। इसके अलावा ये पेट से जुड़ी और भी कई प्रॉब्लम्स को ठीक करता है जो हम आगे जानेंगे। उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे vitazyme syrup 200 ml की पैकिंग में आता है और इस 200 ml की पैकिंग का जो प्राइस है वो है एक सौ बारह रुपये, यानी one hundred twelve rupees only. Company इसे बनाती है ईस्ट इंडिया और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है फंगल डाइस्टेज विद कार्मिनाटिव्स। इन दो दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दवा को किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है। दोस्तों जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये पाचन शक्ति को मजबूत करता है, यानी कि अगर पाचन शक्ति से रिलेटेड किसी तरह की प्रॉब्लम हो रही है तो उसे ये ठीक करता है। और जब पाचन शक्ति मजबूत होता है तो कई सारी प्रॉब्लम्स ठीक होने लगती हैं। जैसे कि अगर आपको ज़्यादा कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है तो कब्ज़ की प्रॉब्लम आपकी ठीक होने लगती है। अगर आपकी कब्ज़ की प्रॉब्लम काफ़ी समय से है तो आपको और सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती हैं, जैसे कि पेट में बहुत ज़्यादा गैस होना, पेट फूला फूला टाइट महसूस होना, भूख बिल्कुल भी ना लगना और गैस पास ना होना, पेट में बहुत ज़्यादा मरोड़ और एसिडिटी की प्रॉब्लम होना, ये सारी प्रॉब्लम देखी जाती है। कई लोगों को एसिड रिफ्लक्स की भी प्रॉब्लम देखी जाती है। तो जब आपकी पाचन शक्ति मजबूत होती है तो आपकी कब्ज़ की प्रॉब्लम ठीक होती है और जब कब्ज़ की प्रॉब्लम ठीक होती है तो आपको गैस से रिलेटेड प्रॉब्लम जो होती है वो ठीक हो जाती है। जिन लोगों को भूख नहीं लगती है उनकी भूख को ये बढ़ाता है। जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया कि जब खाना पेट में भरा भरा महसूस होगा तो भूख कहाँ से लगेगी आपको, और जब आपका पेट बिल्कुल स्वस्थ रहेगा तो आपको जो है भूख भी लगेगी और आप अच्छा खाना खाओगे और पाचन शक्ति अपने हिसाब से काम करेगी। उसके बाद जो है आपका वजन भी कुछ हद तक बढ़ने लगेगा। तो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा वजन कम है और उनकी पाचन शक्ति भी ठीक नहीं है तो ऐसी कंडीशन में ये सबसे बेस्ट सिरप में से एक है। अगर आप इसे यूज़ करते हो तो ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती हैं। कई लोगों के हल्के पेट में दर्द रहता है हमेशा, अल्ट्रासाउंड कराते हैं लेकिन कुछ भी नहीं निकलता है। ऐसी कंडीशन में ये दवा बहुत अच्छा काम करती है। अगर आप इसे लेना शुरू कर दोगे तो आपके सारे पेट से जुड़ी प्रॉब्लम है वो ठीक होने लगेंगी और ये प्रॉब्लम भी आपकी ठीक हो जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये दवा किन्हें भूल कर भी नहीं लेना चाहिए।
जो महिला प्रेग्नेंट है वो अपनी मर्जी से इस दवा का इस्तेमाल ना करें और दो साल से कम उम्र के बच्चों को ये दवा अपनी मर्जी से नहीं देना है। अगर आप दो साल से कम उम्र के बच्चे को देना चाहते हो या फिर आ, किसी गर्भवती महिला को देना चाहते हो तो पहले आपको डॉक्टर से एक बार सलाह लेनी पड़ेगी। अगर वो कहते हैं कि ले सकते हो तो ही लीजिए, नहीं तो नहीं लेना है। अब हम जानते हैं इस दवा को यूज़ कैसे करना होता है। जिन बच्चों की उम्र तीन साल से सात साल के बीच है उन बच्चों को आपको ये ढाई एम एल देना होता है, सुबह ढाई एम एल देना होता है, शाम को। और जिन बच्चों की उम्र सात साल से तेरह साल के बीच है उन बच्चों को आपको देना होता है ये चार से पाँच एम एल सुबह, चार से पाँच एम एल शाम को। खाना खाने के बाद ही ये दवा देनी है। और जिनकी उम्र तेरह प्लस है उन लोगों को ये दवा सात एम एल से दस एम एल सुबह, सात एम एल से दस एम एल शाम को खाना खाने के बाद। कई बार इसकी डोज को डॉक्टर बढ़ा भी देते हैं, तो जैसे डॉक्टर बताएं वैसे ले सकते हो, नहीं तो जो मैंने नॉर्मल डोज बताया उस तरीके से भी आप इसे ले सकते हो। लेना कब तक होता है इसे? लेना आपको कम से कम एक से डेढ़ महीना तो लेना ही लेना है, तब जाके आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो जो है वो मैंने आपको बता दिया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो दवा है इसे लेने से क्या साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। इससे कुछ खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ कि जब आप इस दवा को लेते हो और लेने के बाद आपको उल्टी और दस्त होने लगे तो ऐसी कंडीशन में आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। और या फिर आपको बहुत ज़्यादा फीवर आने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको शरीर पे एलर्जी जैसी महसूस हो, चकते पड़े, दाने हो जाएं या खुजली बहुत ज़्यादा मचने लगे तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। कई लोगों को बहुत ज़्यादा नींद आने लगती है, तो अगर आपको नींद बहुत ज़्यादा आए तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। और जब ये दवा सूट ना हो तो फ़ौरन इस दवा को रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिलें। कोई भी दवा यूज़ करने से पहले एक बार आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.